सो हेलो गाइस तो आज हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ क्लास है आज हमारी फोर्थ क्लास ऑलरेडी हो चुकी है तो अब तक हमने क्या पढ़ा है? अब तक हमने पढ़ा है कंपनियों का आगमन, जिसमें हमने Portuguese, Dutch, English, Danish, French, then Sweden, हमने इनके बारे में पढ़ लिया। ये एक टॉपिक कंप्लीट हमारा। और ये सेकंड टॉपिक हमने पढ़ा था उत्तरकालीन मुगल बादशाह, जो कि औरंगज़ेब के बाद हुए हैं। सो हमने ये भी पढ़ लिया है। अब हमारा तीसरा टॉपिक तीसरा टॉपिक चलेगा मराठा। सो आज हम पढ़ेंगे मराठास के बारे में, मराठास की भूमिका, मराठास कैसे लाइमलाइट में आए और समथिंग। सो ठीक है, आज स्टार्ट करते हैं। तो मराठा का जो भी मैं नींव का मुख्य नेता माना छत्रपति शिवाजी महाराज को। इनकी मृत्यु 1680 में हो गई थी। इनका संघर्ष चला था औरंगज़ेब के साथ, तो 1680 में इनकी मृत्यु हो गई। तो फिर इसके बाद शासन संभाला संभाजी ने 1680 से 1689। बट औरंगज़ेब ने इनको गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार कर लिया तो कोई बचा नहीं। फिर इनका छत्रपति शिवाजी का एक और बेटा राजा राम, उन्होंने शासन संभाला 1689 टू 17 है। तो इनकी मृत्यु हो गई। देन इसकी इसकी वाइफ ताराबाई ने ताराबाई ने शासन संभाला 1700 से 1707। अब 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु हो चुकी थी। अब मृत्यु हो चुकी थी तो आजम ने जो औरंग मुगल मुगल शहजादे आज़म ने संभाजी जो उनके बेटे थे छत्रपति शिवाजी को, उनको रिहा कर दिया। अब रिहा कर दिया तो वो आएँगे आएँगे तो बैटल तो होनी है, बैटल होगी। तो बैटल कौन सी हुई? बैटल हुई खेड़ा, बैटल ऑफ खेड़ा, क्योंकि इन्होंने मना कर दिया था वहाँ उसने अपने सिंहासन को छोड़ने से। तो बैटल ऑफ खेड़ा जो कि हुई 1707 में, किसके बीच हुई? साहू वर्सेस ताराबाई। इसमें जीत हुई साहू की, ठीक है। और ये सतारा का नया छत्रपति बन गया।
और ताराबाई अपने पुत्र शंभूजी शंभूजी को लेके कोल्हापुर चली गई, ठीक है। ये एक तरह से अयोग्य शासक छत्रपति था, इसलिए इसके शासनकाल में पेशवा, जो पेशवा उनके अधीन काम करते थे, उनकी शक्तियाँ काफ़ी हद तक बढ़ चुकी थी, ठीक है। अब बढ़ चुकी थी तो अब इसमें एक इम्पोर्टेंट आता है बालाजी विश्वनाथ पेशवा, जो कि इसका टेन्योर था सेवनटीन थर्टीन से सेवनटीन ट्वेंटी, ठीक है। ये कोकण के को, कोकण क्षेत्र के चितपावन ब्राह्मण थे, ठीक है। और इन्होंने ही जो खेड़ा का युद्ध हुआ था ताराबाई और शंभू जी के, इन्होंने इसका साथ दिया था, ठीक है। फिर शाहू ने इनका साथ दिया था तो इसको सेना करते बनाया था, सेना को यूनाइट करने वाला जिसको बोलते हैं सेना करते, सेना को यूनाइट करने वाला बोलते हैं इसको, ठीक है। सेवनटीन थर्टीन में इसको पेशवा बना दिया और सेवनटीन नाइन में फारूक सियार, सेवनटीन नाइन में फारूक सियार और छत्रपति छत्रपति शाहू के बीच एक समझौता हुआ, समझौता हुआ, ठीक है। जिस इस समझौते में शाहू शाहू की तरफ से कौन थे? शाहू की तरफ से थे बालाजी विश्वनाथ और फारूक सियार की जगह कौन थे? हुसैन अली खान। हुसैन अली खान एक तरह से कौन था? हुसैन अली खान था, अली ब्रदर्स थे ना, जो अली सैयद बंधु थे, सॉरी सैयद बंधु का छोटा भाई था ये हुसैन अली खान, ठीक है। अब एक समझौता हुआ, समझौते में क्या शर्तें थी? शर्तें थी, पहला, शिवाजी का जो संपूर्ण स्वराज मराठा को दिया जाएगा, ठीक है। सेकंड शर्त, जो नए जीते गए क्षेत्र थे वो भी मराठे को मराठा को दिए जाएँगे, ठीक है। तीसरी शर्त, जो मराठा दक्षिण भारत से चौथ और सरदेशमुखी जो टैक्स लेते थे वो लेंगे, ठीक है। अब चौथी शर्त, साहू, जो शाहू था उसके सभी रिश्तेदारों को छोड़ दिया जाएगा, ठीक है, ये चौथी हो गई। पांचवी, मराठा मराठा मुगलों को प्रतिवर्ष दस लाख रुपए व पंद्रह हजार घुड़सवारों की सहायता करेंगे, ठीक है। और last but not the least, Maratha Kolhapur में जाकर जो ताराबाई का बेटा था शंभूजी, उसको तंग नहीं करेंगे, ठीक है। इस प्रकार ये शर्तें थी, ये एक समझौता हुआ। और एक इतिहासकार रहे हैं रिचर्ड टेम्पल, उनके अनुसार ये समझौता मराठा के लिए मैग्ना कार्टा था। जिस प्रकार अंग्रेज प्रतिनिधिमंडल के लिए फारूक सियार के साथ एक वो हुआ था, क्या बोलते हैं, मैग्ना कार्टा था वो समझौता, उसी प्रकार जो ये समझौता हुआ तो इतिहासकार रिचर्ड टेम्पल ने इसको एक मैग्ना कार्टा का मराठाओं के लिए, ठीक है। अब सैयद बंधु थे ना जो, सैयद बंधु मराठा के साथ सैनिकों की सहायता से फारूक सियार की हत्या कर देते हैं, ठीक है। फारूक सियार चला गया और बस इतना ही है इनका तो। फिर अब पेशवा नंबर टू आ जाता, पेशवा जो कि एक बहुत ही बलशाली वो थे पेशवा बाजीराव प्रथम, जिनका टेन्योर था सेवनटीन ट्वेंटी से सेवन फोर्टी। इनकी कई उपाधियाँ थी, लड़ाकू Peshwa, second founder of Maratha empire, Maratha साम्राज्य का दूसरा संस्थापक। पहले तो छत्रपति शिवाजी बोलते हैं उनको, लेकिन ये सेकंड इसी को बोला जाता है क्योंकि बहुत ही शक्तिशाली नेता थे इसके मतलब एक। और थर्ड उपाधि उनको बोलते हैं हिंदू पदशाही के संस्थापक, ठीक है, और गौ ब्राह्मण रक्षक। और इन्हों इनकी एक विशेषता थी, इनकी क्या विशेषता थी, छापामार युद्ध प्रणाली, छापामार युद्ध प्रणाली को इन्होंने अनुसरण किया, ठीक है। अब इन्होंने एक बैटल भी लड़ी थी, बैटल है battle of Palkheda, battle of Kheda Tarabai versus Shambhu शम उसके बीच में थी, अभी आपने पढ़ा है, शाहू के बीच में, ताराबाई और शाहू के बीच में। और ये बैटल ऑफ खेड़ा पालखेड़ा, ये है बाजीराव प्रथम वर्सेस चिंगीज़ खान। चिंगीज़ खान कौन थे? ये हैदराबाद के नवाब थे, ठीक है, हैदराबाद। तो ये जीत जाता है, ठीक है। और इस युद्ध के लिए एक संधि हुई जिसको कहते हैं मुंगी शिवगांव की संधि। बस इतना ही पूछा जाता है कि मतलब इसके बीच में कौन सी संधि हुई थी बैटल ऑफ पालखेड़ा में, ठीक है। अब इतना ही था इसका, ठीक है। और इन्होंने और भी कुछ कुछ कार्य करे थे, जैसे कि मोहम्मद खां बंगश के खिलाफ छत्रसाल बुंदेला जो कि ओरछा के राजा थे उनकी सहायता की थी। और फिर और छत्र छत्रसाल बुंदेला ने बाजीराव को चार जंग जागीरें भेंट की थी, जिसमें सागर था, ये इंपॉर्टेंट है, जो छत्रसाल बुंदेला थे बुंदेला ओरछा के राजा थे। इन्होंने चार जागीरें दी युद्ध में साथ देने के लिए। पहला सागर, सेकंड था Kalpi, third one is Hridaynagar और फोर्थ झांसी, झांसी बोलते हैं इसको, ठीक है। और इन्होंने और भी काम करे, जैसे बाजी इन्होंने पुर्तगालियों से सालसेट और बा, बा, बासीन बसीन नाम से एक जागीरें छीन ली थी, ठीक है। और जंजीरा के सिंधियों पर अपना आक्रमण स्थापित कर लिया था। अब और ये इतने शक्ति शक्तिशाली थे, जैसे कि ये अपनी सेना 500 घुड़सवारों के साथ दिल्ली गए तो उस टाइम जो मुगल बादशाह था मोहम्मद शाह रंगीला, वो दिल्ली छोड़कर भाग चुका था। तो इतने बलशाली थे ये वाले, मतलब ये बाजीराव फर्स्ट, ठीक है। तो इसका एक मूवी भी आई है बाजीराव मस्तानी, वो देख सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। सो नेक्स्ट पेशवा हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।